दोस्तों हिंदू धर में अमावस्या का फिशिश महत्व होता है यह दिन भागवान लक्ष्मी नारायन के साथ ही पित्रों और शनी देप को प्रसंद करने तथा शनी दोश और पित्र दोश से मुक्ति पाने के लिए बहुत खास महत्व रखता है आज के इस बीडियो में हम आपको एक ऐसी चीच के पारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस अमावस्या पर गौम आता को खिला देते हैं तो इससी भागवान बिश्मू मा लक्ष्मी जी की अस्नी कृपा प्राप्त होगे मत्यो दंड पित्र दोश दूर हो जाएगा शनी दोशों से राहत मिलेगी कार्यों में आ रही रुकावर दूर होंगी और बिगड़े कारे भी बनने लगेंगे दुरभा के सो भाके में बदल जाएगा मा लक्ष्मी की गृपा से धन की हानी होना बंथ हो जाएगे धन का लाब होगा इस उपाय का असर बहुत ही जल्दी देखने को मिलता है दोस्तों पित्र दोश और शनी दोश दोनों ही बहुत बेड़ादायक दोश होते हैं जिन पर पित्र दोश और शनी दोश होता है उन्हीं कमभी द्रोग लग जाते हैं नौकरी में उन्नती नहीं होती ब्यापार में प्रत्थी नहीं होती घर में अशांती का माहल रहता है व्यक्ति करच में डूप जाता है घर में कोई ना कोई बीमार रहता है या फिर संतान सम्मंदी कोई ना कोई समस्या चली रहते है बनते हुई कारे भी बिगड़ जाते है इसलिए शास्तों में पितर दोश और शनी दोश को सबसी कमभी दोश बताया गया है दोस्तों वीडियो में आगे पढ़ने से पहली वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो यूसफुल वीडियो के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाए दोस्तों उपाई करने के लिए इस्तान कर सुच्च बस्त थारन करें अब आप बिना च्छाना हुआ आटा ले आपको चोकर सहित याने की भुसी के साथ ही आटा लेना है अब इस आटे को आप शुत्य जल से मड़े आटे में नमक्या कुछ और ना मिलाए अब गैस तबा और चकला बेलन माजे यानि की साफ गैस पर साफ पर्तनों से आपको दो रोटी बनाने है ध्यान रखें आपको इतना ही आटा मलना है जिससे दो रोटी बन जाए अब इन दोरों रोटियों को आप अलग-अलग प्लेट में रख ले एक रोटी पर आप शुत्य घी लगाए और एक रोटी पर आप सर्सों का तेल लगाए अब आप अपने मंदिर के सामने आसन पिछाकर बैठ जाएं भगवान जी के सामने एक शुत्य घी का दिया जलाएं और एक सुगंदे धूपती जलाएं दिये को सीथी जमीन पर ना रखें दिये को किसी कटोरी में याफे थोड़ी से साबो चावल रख इसके उपर दिया रखें अब आप भगवान शरी गनीश, भगवान शीहरी विश्न, मा लक्षमी ची को प्रणाम करें और बचरंग बली को प्रणाम करें, पित्टर देप को प्रणाम करें इसके बाद आप भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं दोस्तों आपको भगवान जी को मिष्ठान का भोग अवश्य ही लगाना है अगर कोई मिष्ठान ना हो तो आप शक्कर या गुड या बतार्शे का भी भोग लगा सकते हैं ध्यान रखें आपको भोग भी दो अलग अलग पात्रों में रखना है एक बात्रों में आपको तुलसी दल रखना है और यह भोग आपको भगवान विश्णू मालक्ष्मी जी को लगाना है भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान शरी गनेश को प्रणाम करें फिर भगवान विश्णू मा लक्ष्मी जी को प्रणाम करने के बाद इस मंत्र का 108 बार जाप करें मंत्र इस प्रकार है ओम नमो भगवते वासु देवाए दोस्तों इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है अगर हो सकी तो इस मंत्र का तुलसी की माला बार जाप करें देब को प्रणाम करें दोस्तों शास्तों में भगवान विश्णु मालक्ष्मी जी को पित्रों का देब कहा जाता है इसलिए पित्रों को प्रसंद करने के लिए भगवान विश्णु मालक्ष्मी जी का पूजन अवश्य ही करना चाहिए अब आप पित्र देब के इस मंत्र क 108 पार जाब करें मंत्र इस प्रकार है ओम पित्रभ्य नमा ओम पित्रभ्य नमा दोस्तों अगर आपको मंत्र का जाब करते समय कटनाई महसूस हो क्या आप सही उच्चारण नहीं कर पा रहे तो आप पित्र चालेशा का पार्ट करें अब आप पित्र दॉप से हार चोड़ कर पित्र दोष्टे मुक्ति की प्रात्ना करें भागवान विश्णुमा लक्ष्मी जी से अपने पित्रों की आत्मा की शांति की प्रात्ना करें प्रात्ना करें प्रात्ना करने की पश्चात अब आप बज्रंग बली को प्रणाम करें और हन्वान चालेसा का पाठ करें दोस्तों शास्तों में बताया गया है कि शनी देप को प्रसन्न करने का सबसे आसान उपाय है परजंग बली की पूजा करना माना जाता है कि जिन पर परजंग बली की कृपा होती है बजरंग बली जिन पर प्रसन्न होते हैं उन पर शनी देप का कोई भी दुश प्रभाव नहीं रहता बजरंग बली के भक्तों पर शनी देप सद्य प्रसन्न रहते हैं इसलिए शनी देप को प्रसन्न करने के लिए बजरंग बली का पूजन अवश्य ही करें हन्वान चालिसा का पाठ करने के बाद आप शनी देप के चालिसा का पाठ करें या फिर शनी देप के इस मंत्र का जाब करें मंत्र इस प्रकार है ओम शम शनिष्चराय नमा। मंत्र का जाप करने के बाद आप बरजंग बली और शनिदेव को प्रणाम करें। और धैया साड़ी साद्डि या महादशा जो भी हो या शनिदेव कोई भी कुप्रभाब हो, उन सब को दूर करने के आप बर्जंग बली और शनीदेव से प्रातना करें प्रातना करने के परशाद आपने भगवान विश्णुमा लक्षमीची को तुलसी दर और मिश्ठान या शक्कर का जो भोग लगाया है उसे आप भी लगी रोटी पर रखतें और आपने भर्जंग बली और भगवान जी को जिस शक्कर या मिश्ठान का भोग लगाया है उसे आप सर्सों के तेल लगी हुई रोटी पर रखतें खोश सके तो आप भर्जंग बली को पूंदी के लड्डू का भोग लगाये और इस लड्डू को आप सर्सों का तेल लगी हुई रोटी पर रखतें दोस्तों अब आप इन रोटीयों को गौमाता के पास ले जाएं गौमाता के पास चाकर आप गौमाता को प्रणाम करें दोस्तों शास्तों में गौमाता का विशिश महतु बताया गया है शास्तों के अनुसार गौमाता में 33 कोटी देवी देपताओं का बास होता है गौमाता की सेवा और पूचा कहने से 33 कोटी देवी देपताओं का आशिरवात होता है इसलिए आप इन दौनों रोटियों को गौमाता को खिला दे हो सके तो इन रोटियों को आप काली रंगी गौमाता को खिलाएं अगर काली रंगी गौमाता ना मिले तो आप कोई भी गौमाता को यह रोटियां खिला सकते हैं लेकिन ध्यान रखें सबसे पहले आपको सरसों का तील लगी हुई रोटी गौमाता को खिलाने हैं गौ माता को सर्सों का तीन लगी रोटी खिलाने के बाद आप भखवान शिरी करेश बर जंग बली और शनी देप को प्रढम करें और शनी देप से जुड़े हुई दोशों को दूर कहने की गौ माता से प्रातना करें इस तरहें प्रात्ना करने के बाद अब आप शुत्य खी लगी हुई रोटी वो आप गौमाता को खिला दें यह रोटी गौमाता को खिलाते समय आप ओम्नमो भगवति वार्सु देवाय मंदर का जाब करते रहें रोटी खिलाने के बाद आप भगवाय शुरी गनेश भगवाय शुहरी विश्णु माल लक्ष्मी जी और पित्र देप को प्राडाम करें और पित्र दोष पित्र रण से मुक्ति की प्रात्ना करें पित्रों की आत्मा की शांति और मुक्ति की प्रात्ना करें दोस्तों इस तरहें गौमाता को भोजन कराने से समस्ति देवी देटाओं का आशिवात प्राप्त होता है और पित्र दोश शनी दोश से राहत मिलती है बिगड़ी हुए कार्णे बनने लगते हैं घर में सुख सम्रत्थी आती है मालक्ष्मी जी के भी किरपा प्राप्त होती है और व्यापार में उन्नति और तरक्की होती है शास्तों में बताया गया है कि गौमाता में मालक्ष्मी का भी बास होता है इसलिए गौमाता की सीवा करने से धनसम्मंदी समस्याएं भी दूर हो जाती है दोस्तों गौमाता को रोटी खिलाते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है गौमाता की यह जो रोटी है इन्हें आप बासी करके गौमाता को ना खिला यानि कि पूजन करने के बाद आप ताजी रोटी के गौमाता को खिलाएं गौमाता को पूरे सम्मान के साथ रोटी खिलाएं गौमाता को के सामने रोटी फैंके नहीं अगर आपको डर लगता है तो गौमाता का जो भूचन वाला इस्थान है जहां चारा हो तो आप वहां पर रोटी रख दें गौमाता को रोटी खिलाते समय चपन ना पहने चपन उतार कर आप गौमाता को रोटी खिलाए और पीरियर के दोरान महिलाएं गौमाता को रोटी ना खिलाए गौमाता को रोटी खिलाते समय साप सफाई का ध्यान रखे दोस्तों इस तरहें कौमादा को रोटी खिलाने से घर में सुक्सम्रथी आती है धन का अभाब नहीं रहता पित्र दोश और शनी दोश से राहत मिलती है पित्रों की कृपा प्राप्त होती है शनी देप की भी कृपा मिलती है उमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंज और इस्तेदारों में जादर सजयादर शेयर करें जिससे बह भी इसका लाप उठा सकें हमारी और भी वीडियोज के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलें थैंक्स पर वाचिंग राती राती